नमस्कार, आप देख रहे हैं SUPERFAST FUTURES और बाजार एक रेंज में फंसा हुआ है, अभी भी बयासी सौ के लेवल को कॉन्कर नहीं कर पाए। और ये मुद्दा मैंने कल भी छेड़ा था कि बयासी सौ एक बयासी बयासी सौ बीस जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट एक हर्डल है, एक सप्लाई जोन है बाजार के पास। वहां पर आके ट्रेडर्स जो है वो पोजीशंस नेगेटिव ज्यादा खड़ी करते हैं। आज भी बिल्कुल वैसे ही होता हुआ नजर आया। आज के दिन का जो हाई Nifty ने टच किया है वो है एट वन एट नाइन का, यानी कि कल के हाई से भी नीचे। अब देखना होगा कि बाजार आज का हाई तोड़ता है कि नहीं। अगर नहीं तोड़ेगा तो बहुत बड़ी समस्या बाजार के लिए खड़ी हो जाएगी। ओवरऑल देखें तो बाजार पे आज जो पकड़ मजबूत हुई है उसमें सीमेंट पैक, ए सी सी अंबुजा जैसे स्टॉक्स शामिल है। ग्रासिम में अब ढाई परसेंट का मूव बन चुका है और एशियन पेंट्स, बजाज ऑटो, ये कुछ स्टॉक्स हैं जहां पर तेजी की पोजीशन ज्यादा बनती हुई नजर आ रही है। सीमेंट पैक देखिए, ए सी सी, अंबुजा, अल्ट्राटेक, ये सभी स्टॉक्स में अब जो रिटर्न है वो डेढ़ परसेंट से दो परसेंट के मिल चुके हैं। लेकिन अब Nifty फ्यूचर्स, क्योंकि चार परसेंट ओपन इंटरेस्ट बिल्डअप आज के सत्र में तो देखने को मिल रहा है, लेकिन जो बार बार बात कर रहा हूँ वो है ये कि बयासी सौ की जो कॉल है उसमें है पैंतीस पॉइंट पांच लाख शेयर्स का ओपन इंटरेस्ट, कुल ओपन इंटरेस्ट, और आज भी लगभग ढाई लाख शेयर जो हैं वो सिस्टम में ऐड होते हुए, पांच लाख शेयर जो सिस्टम में ऐड होते हुए नजर आए हैं। तो कहीं ना कहीं ये एक पॉइंट है जो बाजार पकड़े हुए है। यहाँ पर ओपन इंटरेस्ट में कंसिस्टेंट जो है वो इजाफा देखने को मिल रहा है, यानी कि ट्रेडर्स इतनी स्ट्रॉन्ग जो तेजी की पोजीशंस है वो बनाने के मूड पे नहीं, ना ही जो बंदड़ियां हैं वो अपनी पोजीशंस काटने के मूड पे हैं। तिरासी सौ की कॉल में आज लगभग पाँच लाख शेयर्स का एडिशन है और जो ओपन इंटरेस्ट यहाँ पर खड़ा हुआ है वो लगभग बयासी तिरासी लाख शेयर्स का है। तो ह्यूज हर्डल है अभी बाजार के पास। क्वेश्चन कहाँ है बाजार में? क्वेश्चन ये है कि आठ हज़ार और इक्यासी सौ की जो स्ट्राइक्स हैं पुट साइड पे वो जबरदस्त तरीके से बिकती चली जा रही है और बहत्तर लाख शेयर सिस्टम में खड़े हैं आठ हज़ार के पुट में। बहुत ही तगड़े वॉल्यूम्स के साथ ये लेवल तोड़ना होगा इस सीरीज में अगर नीचे जाना है बाजार को तो। ये तो आठ हज़ार तो एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है ही, लेकिन अब कंसिस्टेंटली इक्यासी सौ की पुट, बयासी सौ की पुट भी राइट होनी शुरू हो गई है। चंदन तापड़िया मेरे साथ मौजूद है आनंद राठी सिक्योरिटी से। चंदन, शुक्रिया अपना समय देने के लिए। सर, अब ये बताएं, ये जो रेंज है ये स्क्वीज होती चली जाएगी या फिर एक तेजी की उम्मीद बाजार पर रख सकते हैं? क्या कहते हैं इस समय ऑप्शंस के आंकड़े?
जी हाँ रजत, देखें बाजार ने पिछले तीन चार दिनों में रिकवरी देखी है। नीचे से लगभग ढाई सौ पॉइंट की रिकवरी बाजार को मिल चुकी है। हालांकि ऊपर के लेवल पे सस्टेन सप्लाई आ रही है और ये सप्लाई आना भी लाजमी है क्योंकि बाजार वापस जो दो सौ डी एम इक्यावन पचास, इक्यावन सत्तर के आसपास का उसको एक हर्डल बना रहा है। बट इंटरेस्टिंग बात है कि सप्लाई होने के बावजूद भी बाजार कहीं ना कहीं अपने आप को Hold कर रहा है और नीचे में इक्यावन सौ, बयासी सौ और आठ हज़ार की पुट में राइटिंग हो रही है। तो पुट में राइटिंग साफ संकेत दे रही है कि कहीं ना कहीं नीचे में पार्टिसिपेंट्स लेने के लिए इंटरेस्टेड है। हालांकि ऊपर में कॉल राइटिंग हो रही है, उसकी वजह से दो दिनों से बयासी सौ का लेवल पार नहीं कर पा रहा। अग्रेसिव तभी होगा जब बयासी सौ के लेवल निकलेगा। बट करंट सिनारियो में ऑप्शन के डेटा और प्राइस स्ट्रक्चर को देखते हुए यदि कोई डिक्लाइन आती है तो मेरी खरीदारी की सलाह रहेगी। इक्यावन सौ इमीडिएट सपोर्ट का काम करेगा, उसको स्टॉप लॉस बनाया जा सकता है। और ऊपर में यदि जिस हिसाब से प्राइस स्ट्रक्चर बना है, मेरी चांसेस है कि यहाँ पे बयासी सौ निकाल के बयासी सौ पचास तक का भी मूवमेंट दिखा दे।
हम्म चलिए, लेकिन अलग जानकारों से जानने की कोशिश करते हैं कि अब करना क्या चाहिए। पुष्कराज कनतकर जी हमारे साथ जुड़े हैं जी पी एल कैपिटल से। पुष्कराज, आप बताएं Nifty पे क्या व्यू है सर, क्या यहाँ से तेजी की पोजीशन बढ़ेगी? क्योंकि मैं बार बार ये बात कर रहा हूँ, बयासी सौ का एक हर्डल है जिसको बाजार कन्विंसिंगली क्रॉस नहीं कर पा रहा है, उसके ऊपर ट्रेड करना तो बहुत दूर की बात है अभी।
जी बिल्कुल, जैसे आपने बताया कि ये बयासी टू तिरासी सौ में काफी हद तक हर्डल्स है। ऊपर में करीब बयासी सौ पैंसठ और तिरासी सौ पैंतीस के दो लेवल्स निकल के आ रहे हैं, जहाँ पे थोड़ा बहुत एक जिसे कहेंगे हर्डल फिलहाल दिखाई दे रहा है।
हम्म
जो अपना रिसेंट करेक्शन था पिचासी सौ अट्ठानवे से लेके उनासी सौ सोलह तक, इसका पचास परसेंट रिट्रेसमेंट आता है करीब बयासी सौ पैंसठ और इकसठ परसेंट रिट्रेसमेंट आता है तिरासी सौ पैंतीस। तो इन दोनों लेवल के बीच में शायद बाजार जाएगा, लेकिन क्योंकि मोमेंटम लैकिंग है, ये जिसे कहते हैं कि स्लोली धीरे धीरे करके इन लेवल्स तक जाने की फिलहाल हमें उम्मीद है और ये तब तक जारी रहेगा जब तक कि नीचे की तरफ आठ हजार नब्बे आठ हजार अस्सी की लेवल अभी फिलहाल जब तक बाजार तोड़ता नहीं है, एक पॉजिटिव बायस के साथ जा सकते हैं।
चलिए, यानी कि आप मान रहे हैं कि ठीक है, अस्सी नब्बे इक्यासी सौ का स्टॉप लॉस रखें, पहला टारगेट बयासी पैंसठ का रहेगा, उसके बाद देखते हैं क्या पोजीशंस बनती हैं। लेकिन आप पॉजिटिव ऐसा ट्रेड करने की सलाह दे रहे हैं तो कौन से स्टॉक पे व्यू पॉजिटिव है सर?
ने एक अच्छी खासी बढ़त बनाई हुई है। काफी दिनों से ये एक तीन सौ साठ की लेवल इसको अच्छा खासा सपोर्ट भी दे रही है। इसके चलते हुए हमें लग रहा है कि शायद ऊपर की तरफ करीब तीन सौ पिचासी तक का एक लक्ष्य मान के हम चल सकते हैं।
हम्म
नीचे की तरफ तीन सौ बावन रुपए का एक स्टॉप लॉस इसमें रखना लाजमी बनता है।
चलिए पुष्कराज, अगर ऑप्शंस के जरिए कोई ट्रेड करना हो तो कोई ऑप्शन है रेडार पर जहां पर आ, कम लागत में मैं ट्रेड कर सकता हूं अगर मेरे को रिस्क थोड़ा कम लेना है मार्केट में तो?
जी, जैसे आपने बताया कि रिस्क रिवॉर्ड काफी हद तक फेवरेबल हो, ऐसा एक स्टॉक फिलहाल टाटा मोटर्स लग रहा है। नीचे की तरफ अच्छा खासा सपोर्ट करीब चार सौ चालीस के लेवल पे है, तो चार सौ साठ का कॉल लेके फिलहाल हम इसमें ट्रेड कर सकते हैं। इक्कीस बाईस रुपए में फिलहाल ये ट्रेड कर रहा है। ऊपर की तरफ चार सौ अस्सी से चार सौ पिचासी तक का इसमें लक्ष्य होगा, जबकि शायद ये जो कॉल है बयालीस रुपए तक ट्रेड हो कर सके।
चलिए
साथ ही साथ नीचे की तरफ एक नौ रुपए का हम स्टॉप लॉस इसमें रखेंगे, ताकि नीचे की तरफ अगर आए तो एक अच्छा खासा कवर हमें मिले।
चलिए, बहुत शुक्रिया सर आपको मेरे साथ जुड़ने के लिए। एट the money call खरीद लीजिए टाटा मोटर्स की, फिलहाल इक्कीस बाईस रुपए के आसपास मिल रही है, अड़तालीस रुपए का लक्ष्य है और नौ रुपए का स्टॉप लॉस लगाना होगा। स्पॉट के हिसाब से चार सौ अस्सी चार सौ पचासी तक के जो टारगेट्स हैं वो टाटा मोटर्स पे जी पी एल कैपिटल एक्सपेक्ट कर रहे हैं और स्टॉक इन्होंने चूज किया अरविंद, बाजार पे बुलिश हैं ये। आ, मेरे साथ प्रदीप होटचंदानी जी जुड़े हैं प्रूडेंट स्टॉक ब्रोकिंग से। प्रदीप जी नमस्कार। आ, सर मार्केट्स पे व्यू बताएं और एक स्टॉक जहां पर आप बेट लगा रहे हैं अभी।
शुक्रिया राजेश।
Nifty में आर्मी कैप में इक्यासी हंड्रेड के ऊपर Buy ट्रिगर हुआ था और तब से लेके हम Nifty पे लॉन्ग पोजीशन कैरी कर रहे हैं। इक्यासी नाइन्टी सेवन जो कल का टॉप है उसको अगर क्रॉस करता है Nifty तो बयासी थर्टी से बयासी सिक्सटी तक की अपनी एक्सटेंड हो सकती है। तो फॉर the timing जो भी लॉन्ग पोजीशन है हम इक्यासी थर्टी के स्टॉप लॉस से Hold करना चाहेंगे। और स्टॉक स्पेसिफिक हमको लगता है कि इंडसइंड बैंक में काफी ओवरसोल्ड टेरिटरी में से पुल बैक की गुंजाइश है, तो यहाँ पे कंडीशनल Buy रहेगा। एक हज़ार इक्यावन पॉइंट सिक्सटी आज का जो टॉप है उसको क्रॉस करता है तो उस सिनेरियो में उसको लेना चाहिए एक हज़ार सिक्सटी के स्टॉप लॉस से और करीबन एक हज़ार अठानवे से ग्यारह एक हज़ार अठानवे से लेकर ग्यारह सौ दस के टारगेट आ सकते हैं।
चलिए, बहुत शुक्रिया सर आपका मेरे साथ जुड़ने के लिए। बाजार पे आप भी पॉजिटिव हैं, बयासी साठ आप पहले देखते हैं बाजार पे, इक्यासी तीस का आप एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा रहे हैं। इंडसइंड बैंक आपकी पसंद है, आप बैंकिंग क्षेत्र में ये मानते हैं स्टॉक चढ़ेगा, हज़ार अट्ठानवे का एक टारगेट है और हज़ार साठ का एक स्टॉप लॉस रखना होगा। अगर बैंक चूज ही करना है इंडसइंड बैंक तो पहले मैं Nifty बैंक का व्यू ले लूँ, क्योंकि ये जो है दो सौ दिन की औसत को किसी न तरीके से एक्सपोनेंशियल एवरेज को Hold करने की कोशिश कर रहा है। ये आ, क्या करना चाहिए चंदन Nifty बैंक पे? ये क्या एक बाउंस के लिए तैयार है? निचले से कुछ खरीदारी यहाँ से एग्जैजरेट हो सकती है, क्योंकि बहुत अंडर परफॉर्मर Nifty के मुकाबले रहा है, लेकिन ये पिछले कुछ दिनों से ये अठारह हज़ार के नीचे जाने को भी तैयार नहीं है। क्या करना चाहिए?
जी हाँ रजत, आपने बिल्कुल सही कहा। देखिए नौ जो नौ ग्यारह थी, नौ नवंबर को जब एक सेलिंग देखने को मिला था ट्रम्प रिजल्ट के बाद में, तब अठारह हज़ार एक सौ तैंतालीस का लो बनाया था बैंक Nifty में और पिछले तीन चार दिनों से उन्हीं लेवल को रेस्पेक्ट कर रहा है। इनफैक्ट कल के दिन अठारह हज़ार एक सौ अट्ठासी का लो बनाया और मेरे हिसाब से अब यदि मार्केट को चलना है तो बैंक Nifty सपोर्ट करेगा। हालांकि पिछले सात आठ दिनों से अंडर परफॉर्म कर रहा है, बट यदि आज अठारह हज़ार पाँच सौ निकल जाए तो मेरे हिसाब से एक शॉर्ट टर्म रिवर्सल हो जाएगा, जो बैंक Nifty को ऊपर में अठारह नौ सौ तक लेके जाएगा, वही Nifty को भी ये ऊपर में एटी टू फिफ्टी तक लेने में सक्सेसफुल होगा। तो अठारह एक सौ पचास एक इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा। जब तक ये Hold है, मेरा ये मानना है कि थोड़ा सा एक बाउंस बैक का रवैया यहाँ पे बन सकता है।
हम्म, तो बैंकिंग में क्या खरीदना क्या चाहिए ये बताएं।
जी मेरा मानना है कि बैंकिंग में आई सी आई सी आई बैंक ऐसा काउंटर है जो अब एक बॉटम प्रोसेस बना रहा है। आ, लगातार पिछले आ, तीन वीक के करेक्शन के बाद में अब एक सपोर्ट बेस्ड बाइंग देखने को मिल रही है। दो सौ निन्यानवे के हाई बनाने के बाद स्टॉक लगभग दो सौ पचास पचपन रुपए तक फिसला था और अब दो सौ पचास रुपए की पुट में राइटिंग हो रही है। तो दो सौ पचास की पुट में राइटिंग इंडिकेट कर रही है कि अब दो सौ पचास एक स्टेबल Hold होना स्टार्ट हो जाएगा। तो मेरी यहाँ पे रिकमेंडेशन है कि आप बुल कॉल स्प्रेड भी बना सकते हो या फिर आप कॉल भी ले सकते हो। यहाँ पे चांसेस है कि दो सौ सत्तर दो सौ बहत्तर का बाउंस बैक आई सी आई सी आई बैंक दिखा दे।
चलिए ठीक है, मेरे साथ अब जय ठक्कर साहब जुड़े शेर खान से। जय जी नमस्कार सर, Nifty पे कॉल दें और एक स्टॉक जिस पे आप तेजी या फिर मंदी की पोजीशन बना रहे हैं।
Sure, good afternoon Rajat. Well, Nifty पर मेरा ये ध्यान है, जो आपने अभी जिक्र किया कि बैंक Nifty थोड़ा एक अंडर परफॉर्म कर रहा है और अगर वहां पे बाउंस आता है, I think वही एक सेक्टर है जिसमें बाउंस अभी तक देखा नहीं गया पूरे पुल बैक में। I think bank Nifty थोड़ा बहुत सपोर्ट करेगा, उस वजह से मुझे ऐसा लग रहा है कि Nifty में भी थोड़ा बाउंस बैक दिख सकता है। एटी वन थर्टी का एक बहुत ही क्रूशियल सपोर्ट है। I think जब तक वो ब्रेक नहीं करता on the upside eighty two sixty seven तक के लेवल देखने मिल सकते हैं। तो खरीद की राय रहेगी मेरी बैंक Nifty में एटी टू सिक्सटी सेवन के टारगेट के लिए एटी वन थर्टी का स्टॉप लॉस रहेगा। स्टॉक स्पेसिफिक रजत में ये कहना चाहूंगा कि ग्लेनमार्क फार्मा, हालांकि you know market में एक बाउंस लग रहा है मुझे, बट ग्लेनमार्क फार्मा में एक you know rising channel में से ब्रेक डाउन देखने मिला आज के ट्रेडिंग सेशन में। उसके मोमेंटम इंडिकेटर्स में भी एक सेल क्रॉसओवर देखने मिली है। ओवरऑल मुझे ऐसा लग रहा है कि लोअर साइड पर लगभग ग्लेनमार्क फार्मा में साढ़े आठ सौ तक लेवल देखने मिल सकते हैं फ्यूचर्स में, तो वो शॉर्ट करने की सलाह रहेगी ऑन वेबसाइट। मुझे ऐसा लग रहा है कि एट नाइनटी एट फिफ्टी का एक स्टॉप लॉस रहेगा और एट फिफ्टी का टारगेट रहेगा।
चलिए, बहुत शुक्रिया। आप Nifty पे तो बुलिश हैं, लेकिन फार्मा सेक्टर पे आपने ग्लेनमार्क नेगेटिव ट्रेड चुना है जिस पे आठ सौ पचास तक के टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। तो अभी तक जो भी कॉल्स आई है उसमें Nifty पे तो बायस पॉजिटिव है। देखिए, जब तक बाजार पे कोई तगड़ा रिवर्सल नहीं आ जाता, ज़्यादातर जानकार तेजी की पोजीशंस की एडवाइस देंगे। बयासी पचास से बयासी साठ तक के लिए बेट हो रही है इसमें मार्केट पे। स्टॉप लॉस इक्यासी बीस इक्यासी तीस की रेंज पे आपको लगाना है बाजार पे। हालांकि एक रेंज जो है वो और नैरो होती चली जा रही है, पर जो स्टॉक्स अभी तक डिस्कस हुए हैं उसमें अरविंद ये प्रोमिनेंट है, इस पर आप खरीदारी कर सकते हैं। टाटा मोटर्स खरीदना है तो उसकी कॉल जी पी एल मानते हैं कि चार सौ साठ की कॉल खरीद सकते हैं। इसके अलावा जेट हक्कर मानते हैं बेचना है तो ग्लेनमार्क फार्मा ये स्टॉक बेचा जा सकता है आठ सौ पचास के टारगेट के लिए। और प्रदीप हौचंदानी इनका मानना है इंडसइंड बैंक तेज हो सकता है। और वैसे भी Nifty बैंक जो है वो कहीं ना कहीं कंसोलिडेट होने की कोशिश कर रहा है। बड़ी बिकवाली अठारह हज़ार जब तोड़ेगा वो भी वॉल्यूम्स के साथ तभी देखने को मिलेगी, नहीं तो हो सकता है कि एक पुल बैक के लिए भी तैयारी कर रहा हो। लेकिन आज जिस तरीके से ट्रेड हो रहा है, ये सीमेंट स्टॉक्स पे क्या व्यू है चंदन? क्या लगता है यहाँ से तेजी कोई स्टॉक पे अभी और भी देखने को मिल सकती है? इनफैक्ट जो आज हमने ट्रेड चुना है वो India सीमेंट, ये स्टॉक भी पिछले कुछ दिनों से बाजार को अंडर परफॉर्म करने के बाद एक कॉन्ट्रा मूव देता हुआ नजर आज। वैसे भी ए सी सी, अंबुजा सीमेंट, अल्ट्राटेक, इन सभी स्टॉक्स में तेजी है और ये अब इस सीरीज के उच्चतम स्तर, India सीमेंट की मैं बात कर रहा हूँ, इस सीरीज के उच्चतम स्तर पे ट्रेड करने की कोशिश कर रहा है। क्या करना चाहिए India सीमेंट पे और बाकी के सीमेंट स्टॉक्स पे?
देखिए रजत, लास्ट सीरीज में most of the cement counter में काफी ज्यादा शॉर्ट्स बने थे। In fact Ambuja, India cement, UltraTech में लगभग थर्टी फोर्टी परसेंट के शॉर्ट्स बने थे तीन चार दिनों में जब यहाँ पे गिरावट हुई थी। बट अब एक मल्टीपल सपोर्ट से टर्न हो रहे हैं, चाहे ए सी सी, अल्ट्राटेक या, या India सीमेंट की बात करें, और मल्टीपल सपोर्ट से टर्न हो रहे हैं, इसलिए यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग देखने को मिलेगी। पिछले तीन दिनों से एक सौ इक्कीस, एक सौ बाईस के हर्डल को ये स्ट्रगल कर रहा है और यदि आज निकाल देता है तो मेरे हिसाब से ये लगभग एक सौ अट्ठाईस, एक सौ उनतीस तक का लेवल दिखा सकता है। तो India सीमेंट को ध्यान रख सकते हैं, एक सौ सोलह पचास के आसपास का स्टॉप लॉस रहेगा। वहीं ए सी सी एक डल काउंटर है, बट मेरा मानना है कि यहाँ पे भी बाउंस बैक आ सकता है, जो स्टॉक को ऊपर में चौदह सौ की तरफ लेके जा सकता है।
चलिए, हमने अभी थोड़ी देर पहले जी पी एल कैपिटल से बात की थी, उनका ये मानना था कि टाटा मोटर्स ये स्टॉक एक्टिव हो सकता है, लेकिन एक मूडीज की रिपोर्ट भी आई है। देखिए, जो अनसर्टेनिटी इन स्टॉक्स के ऊपर, टाटा ग्रुप समूह के स्टॉक्स के ऊपर लूम कर रही है, क्या खरीदना चाहिए निवेशकों को या फिर नहीं। अब इंटरनेशनल ब्रोकिंग हाउसेस की राय बहुत मायने रखेगी और मूडीज की एक रिपोर्ट इसी ग्रुप की कंपनियों के ऊपर आई है, जिसको बताने के लिए अंचल मेरे साथ मौजूद है। अंचल, बताएं मूडीज की रिपोर्ट क्या कहती है टाटा ग्रुप के स्टॉक्स पर?
शुक्रिया। देखिए, मूडीज ने चार टाटा कंपनियों पे अपनी रिपोर्ट जारी की है। बेसिकली चार कंपनियों की रेटिंग को अपग्रेड किया है। उनका मानना है जो विवाद चल रहा है टाटा मिस्त्री के बीच में, जितना भी विवाद चल रहा है उससे ऑपरेटिंग कारोबार पे कोई असर नहीं पड़ेगा कंपनियों के। Tata Motors, Tata Chemical, Tata Steel, Tata Power, चारों ही कंपनियां जो हैं वो कारोबार उनका साउंड है और कारोबार अपने पेस पे कामकाज चलता रहेगा। जितने भी स्ट्रक्चरल चेंजेस हैं या फिर बोर्ड एग्जिट्स हो रहे हैं बोर्ड रूम से या नए एडिशंस हो रहे हैं, जो बोर्ड रिस्ट्रक्चरिंग हो रही है, उसका डायरेक्टली लिंक कंपनी के परफॉर्मेंस पे नहीं आता हुआ दिखेगा आने वाले दिनों में। और ये जो पूरा विवाद है ये रीज़न नहीं होना चाहिए जो शेयरों को ड्रैग डाउन करता हुआ दिखेगा। यही कारण है, अगर आप देखें टाटा मोटर्स को उन्होंने B A one stable rating दी है, वहीं टाटा केमिकल्स को भी B A one stable rating दी है। दूसरी ओर टाटा स्टील और टाटा पावर दोनों को ही B A three negative rating दी गई है। कहीं ना कहीं जो रेटिंग्स है उन्हें एक नॉच बढ़ाया है मूडीज ने। हाँ, टी सी एस पर उन्होंने साफ तौर पे कहा है टी सी एस की रेटिंग को नहीं बढ़ाया गया, लेकिन अभी भी उसकी ए थ्री स्टेबल रेटिंग को बरकरार रखा है। उसकी वित्तीय, उनका मानना है टी सी एस की वित्तीय स्थिति अभी बेहद मजबूत है और अगर आगे चल के बाकी कंपनियों में कुछ स्ट्रेस आता है, कुछ प्रेशर आता है तो टी सी एस ज़रूर समा हेल्प करने के लिए आगे आएगी। और साथ ही साथ ये भी जोर दिया है कि अगर कल को कम, जो एसोसिएट कंपनियां हैं वहाँ पे कैश की इश्यूज आते हैं तो उस समय टाटा सन्स कंपनियों में कैश डालने का काम करेगी। जो सपोर्ट है टाटा सन्स का वो बरकरार रहेगा और वो एक पॉजिटिव ट्रिगर रहेगा अक्रॉस the board Tata कंपनियों के लिए। तो नेट नेट देखिए तो उनका मानना है जितने भी ये बोर्ड रूम विवाद चल रहा है ये कहीं ना कहीं बोर्ड रूम तक ही सीमित रहेगा, कंपनियों की ऑपरेटिंग परफॉर्मेंस पे इसका असर नहीं आता हुआ दिखेगा।
चलिए उम्मीद करते हैं कि जो बोर्ड रूम विवाद है, जैसा मूडीज ने बोला है कि वो बोर्ड रूम तक ही सीमित रहेगा, उसका कंपनी के परफॉर्मेंस पे असर ज़्यादा नहीं देखने को मिलेगा। स्टॉक्स अब निचले से कुछ रिकवरी ज़रूर शो कर रहे हैं। चंदन, आपसे मैं व्यू ले लेता हूं, अगर टाटा ग्रुप समूह में कहीं खरीदारी करनी हो तो कौन से स्टॉक के साथ जाना चाहिए जहां पर आप समझते हैं कि टेक्निकल पैटर्न्स वाकई काफ़ी इंप्रूव हुए हैं पिछले कुछ दिनों में और आने वाले समय के लिए तेजी बढ़ सकती है?
जी देखिए रजत, अभी तक ऑलमोस्ट सारे जो टाटा ग्रुप कंपनी है कंसोलिडेशन फेज देखने को मिल रहा है। I T counter जरूर यहाँ पे रिकवर हो रहा है, चाहे टाटा एलेक्सी की बात करें, और टाटा मोटर्स जो लगातार हम पिछले कुछ दिनों से जिक्र कर रहे हैं, एक रेंज बाउंड मूव दिखा रहा है और ऊपर में यदि फोर सेवेंटी फाइव निकलेगा तभी जाके यहाँ पे एक शॉर्ट टर्म बॉटम बनने को नजर आएंगे। Lower top lower bottom formation बन रहा है, बट फोर सेवेंटी निकलते हैं यहाँ पे जो नेगेटिव पैटर्न है वो निगेट हो जाएगा। तो मेरे हिसाब से यदि किसी को टाटा ग्रुप कंपनीज में इंटरेस्ट है तो फोर सेवेंटी के ऊपर टाटा मोटर्स ले, उस कंडीशन में यह स्टॉक ऊपर में लगभग फोर नाइंटी तक का भी मूव दिखा सकता है।